जन जन के आवाज जीन भारत में आपका बहुती स्वागत है और हमने आपको हमारे बगल में जैसा आप देख सकते राजेश खड़े हैं हमने राजेश की खबर जो है वो जीन भारत में हमेशा प्रमुक्ता से चलाई क्योंकि जन जन के आवाज पहुचाना ही आप तक हमारा म ला था और यह कहा गया था कि आपस लेटर को जाईए आपको सिख्षक के रूपे आपके न्युक्ती हो जाएगी लेकिन जब यह उनिवर्सिटी में गया तो गेट के बाहर चिल्चिलाती धूप में चार घंटे तक इनको खड़ा रखा गया अंदर नहीं जाने दिया गया व मुझे विश्वविद्यालाई के गेट के बाहर ही रखा मुझे परमिसन आगे जाने का नहीं दिया गया जैसे पहले होते आ रहा था वेचा ही फिर से दोबारा मुझे मेरे साथ हुआ मुझे अंदर नहीं जाने दिया गया और धूप बहुत चिल्चिलाती धूप थी लेटर जमा करने के लिए मुझे गार्ड को ही देना पड़ा और गार्ड ने लेके लेटर गया अंदर और वहां से वे बोले कि आज अभ्हेंट नहीं हो सकता है मैं वापस जाने लगा और बहुत दूर जाने के बाद पीछे से पुलिस की गारी गई और पुलिस की गारी मेंटर को देख रहे थे उन लोगों ने बोले कि आपको पर्मिसन नहीं दिया जा सकता पढ़ाने का और फिर मुझे बाहर निकलने के लिए कहा जाने लगा पुलिस के दौरा और मैं बोला कि मुझे भीसी से भेंट करने दिया जाए लेकिन मुझे किसी से भेंट नहीं करने और इस तरह से मुझे वहां से पुलिस द्वारा बाहर निकाल दिया गया, फिर से उनीवर्शिटी से, और मेरा वहां कुछ नहीं हो पाया, तब मैं फिर से द्वारा राची धरना स्थल पर पहुंच गया हूँ, और मैं धरना स्थल पर भूरा सुलूख हुआ है आपके साथ? फिर से उसी तरह का सुलुक हुआ जिस तरह से पहले होते आ रहा था उसी तरह का फिर से हुआ है अब अब आप क्या करी है क्योंकि अब तो आप फिर से यहां पर बैठ गया है राजपाल से क्या कहीगा राजपावन क्या क्या रहा है मैं मुझे उमीद है इस जगह से मुझे उमीद मिल सकता है मैं इसलिए दोबारा आया हूँ और लेटर देकर एक बड़ा धोका हुआ आपके साथ देखिए लेटर जिस प्राधिकारी ने मुझे दिया उन्होंने मेरे अच्छे के लिए दिया यह युनिवर्सिटी को कंसीडर करना था ध्यान देना था वे चाहते तो मुझे रख सकते थे किसी तरह का उन लोग पर दबाब तो उन्होंने नहीं दिया लेकिन वे चाहते तो हो सकता था मुझे जिन लोगों ने लेटर दिया, उन लोगों ने मेरे साथ दोखा नहीं दिया है, उन लोगों ने मेरे भलाई के लिए इस तरह किया, लेकिन विस्वविद्याले को ये चीज संग्यान में लेना चाहिए, उन लोगों नहीं लिया, विस्वविद्याले का कहना है कि आप यूणिवर्सिटी को राश्टी अश्तर पर बदनाम कर रहे हैं इसलिए आपके साथ आपको अंदर नहीं आने दिया जारा है से राषटी सतर पर अब कैसे बदनाम करें विस watt आजomina कर रहा हूं तो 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 क्या इतने बड़े संगेस्थान को कई बनाम कर सकता है और बनाम कर सकता है तो क्या उस पर कोई कारवायी नहीं हो सकता है चलिए तो आपने खास कर सुना कि इन्हों ने कहा कि अंदर के लोगों को कहना युणिवर्सिटी का क्या बदनाम करें युणिवर्सिटी को आप ही एक बहुत बड़ा सवालिया निशान प्रशाशन पर लगता है और साथ ही ऐसे लेटर जिया ये लेटर का शायद कोई मतलब नहीं है क्योंकि वहाँ पर ये लेटर को देखा ही नहीं गया ना समझा गया तो ऐसे लेटर का क्या मतलब है तो इससे ना सिर्फ प्रशाशन पर ब बेल आइकेन बटन दबाना ना भूले